असलाम लीकूम आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ इंस्टेंट दही भल्ले बनाने की रेसिपी इंस्टेंट इसलिए क्योंकि हम बनाएंगे इसको सूजी से पैसे तो आपने दही भल्ले का एक बड़ा बनायोंगे उसको पहले से भीगोना पड़ता है फिर उसको पीछना पड़ता है प्रोसेस काफी लिंदी हो जाता है लेकिन यह बनते हैं बहुत एजी ली तो आज़े देखते हैं कैसे बनाना है इसको मैंने इस मेजरिंग कप से ना पाई यह 250 से मिल का एक कप है और जितनी सूजी हमें लेनी है उसकी क्वांटिटी का आदा हमें यहाँ पर दही ले लेना है तो मैंने यहाँ पर हाफ कप दही लिया हुआ है वन फूर टीस्पून से भी थोड़ा कम मैंने बेकिंग सोडा लिया है और हाफ टीस्पून नमक लेंगे तीन चार हरी मिर्चों को मैंने पेस्ट बना के रखा हुआ है लेकिन आप चाहें तो पेस्ट ना बनाएं आप इसको बारे काट कर भी इस्तमाल कर सकते हैं और हाफ पीज कीए हुआ है हे तो सोजी में हम दही डाल देंगे और इसको मिला देंगे और हमें डाल देना है पेस्ट और हारी मिल्चों का पेस्ट और नमक डाल देंगे baking soda हम बाद में डालेंगे जब सूजी फूल जाएगी अभी सूजी फूली भी नहीं है और इसमें हम पानी डालेंगे तो मैंने half cup पानी लियाँ जिसमें से थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे एक साथ पूरा पानी नहीं डालेंगे और इसका एक गाड़ा सा बैटर बनाएंगे थोड़ा पानी मैं भी और डाल रही हूँ और इसको मिला देंगे तो ये देखिए गाड़ा सा बैटर बन गया है अब हमें इसको ढग कर रख देना है 20-25 मिनट के लिए जिससे की सूजी फूल जाएगी तो 20-25 मिनट के बाद हम इसको चेक करेंगे तक्रीबन 20 मिनट हो गए बैटर को रखे वे तो अब हम इसको चेक कर लेते हैं ये देखिए रखे रखे थोड़ा गाड़ा हो गया है क्योंकि सूजी ने जो पानी था वो अब्सॉब कर लिया है भलो को फ्राइ करने से पहले हमें एक पानी त्यार करके रख लेना है इस पानी में हमें भलो को डुबोना है जब वो फ्राइ हो जाएंगे तो मैंने यहाँ पर 3 कप के पानी लिया हुआ है इसमें मैं 1 टेबिल स्पून शकर डालूंगी और 1.5 टी स्पून नमक डालूंगी और इसी के साथ 1.8 टी स्पून डालेंगे हींग दो चुटकी के करीब है यह और इसको अच्छे से मिला देंगे यह नॉर्मल टंपरिचर का पानी है गरम या गुन-गुना नहीं है अच्छे से इसको मिला देंगे जब हमारे भल्ले फ्राय हो जाएंगे तो तेल में से इनकालने के बाद डायरेक्ट भल्लो को हमें इस पानी में डालना है अधर हम अपने बैटर की तरफ आ जाते हैं भल्ले बनाने के दो तरीके हैं या तो आप हाथों पर थोड़ा सा पानी या फिर तेल अपलाई करके इसमें से एक पोर्शन लेके इसको हलका सा गोल्ड टिक की टाइप का शेप देते हैं इस तरह से या फिर दूसरा तरीका में आपको अभी पैन की तरफ चलते हैं तब दिखाती हूँ इस तरह से इसको ड्रॉप करते हैं हमको तो यहाँ पर तेल मैंने गरम करावा है मीडियम फ्लेम पर प्रॉपर अच्छे से गरम होना चाहिए तेल और जो भल्ला हमने हाथ पर बनाया था वो हम इसमें डाल देंगे दूसरा तरीका है आप चमच से डाल दें चमच को हलका सा गीला कर लिजगा लेकिन इसमें पानी नहीं होना चाहिए गीला करने के बाद आप उसको बैटर में डालिए और इस तरह से इसमें ड्रॉप कर दीजए गैस की फ्लेम को यहाँ पर मीडियम ही रखना है तो यह दूसरा वाला तरीका जादा कन्विनियंट है कमपैटिबली पहले वाले तरीके से अब हम इसको फ्राइ करेंगे शुरू कि एक से डेर मेट हमें इसको टच नहीं करना है जब यह अपने शेप में आ जाएंगे तब हम इसकी साइट्स को बदलेंगे और दोनों तरफ से गोल्डन और क्रिस्पी होने तक इनको फ्राइ करेंगे जो भला हमने पहले डाला था वो थोड़ा जल्दी से गोल्डन हो गया है बागी के भलों को भी हमें परफेक्ली गोल्डन होने तक फ्राइ करना है तो अब आप देख सकते हैं इनमें अच्छा सा कलर आगी है तो अब हमें इनको निकाल लेना है और निकालने के बाद डायरेक्ट हमें इसको उस पानी में डाल देना है जो हमने तयार करके रखा हुआ है यह देखिए एकदम परफेक्ट यहाँ पर हमारे भले बने हैं शेप भी अच्छा है और कलर भी यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूंगी इस स्टेज़ पर आप इनको फ्रीज भी कर सकते हैं आप किसी जिप लॉक बैग में या पर एयर टैट कंटेनर में इनको डाल दें और फिर जब आपको जरूरत हो तो निकालें 10-15 मिनट के लिए पानी में डालें और इसको अच्छे से निचोड कर यूज करें लेकिन मैं इनको अभी यूज कर रही हूँ तो मैंने जो पानी त्यार कर रहा है उसमें मैं इसको डिप कर दूँगी क्योंकि हमने इनको अभी बनाया तो बस हम 5 मिन के लिए इसको डिप करेंगे लेकिन अगर आपने इसको फ्रीज कर रहा है तो 10 मिन के लिए आप इसको डिप कर सकते हैं पानी में बस पांच मनट के लिए इसमें डले रहने देंगे, फिर हमें इससे निकाल लिएता है और निचोड लिएता है, इस तरह से, अब हमें अपने भलो को चाle ले लेता है, तो मैंने लिया यहाँ पर 2 कप गाऴा दहीë, दही को अच्छे से बीट कर लिए गा। उसमें लंब सो गयरा ना हो और अब हम इसमें डाल देंगे एक टेबिल स्पून पीसेवी शकर मैं यहापर पीसेवी शकर यूज़ कर रही हूँ जिससे कि यह आसानी से इसमें खुल जाएगी और अब हम दही को पोर कर देंगे भलो के उपर अच्छे से इसको कवर कर देंगे तो अभी यह जो दही बच किया है इसको हम बाद में यूज़ कर सकते हैं सर्फ करते टाइम उपर से और डाल सकते हैं अगर ज़रूरत महसूस हो और अब हम इसके उपर डालेंगे लाल मिर्चों का पाउडर कुटी भी लाल मिर्च भी यूज़ कर सकते हैं आप यहां पर भुनावा और कुटावा जीरा डालेंगे चार्ट मसाले का पाउडर डालेंगे और कालर नमक डालेंगे अब हम डालेंगे इसको पर लाल चटनी इस चटनी का लिंक आपको मिल जाएगा मेरे चैनल पर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूगी यह इमली की खटी मीठी चटनी है और इसी के साथ हरी चटनी इसके ओपर हम डालेंगे इन दोनों ही चटनीयों का आपको लिंक मिल जाएगा दिस्क्रिप्शन बॉक्स में तो बस तयारे हमारे दही भले बस तयारे हमारे दही भले अब हम इसको सर्फ कर लेते हैं यह देखिए तो बस अब हमें इनको सर्फ कर लिना है बस जब आप इन भलो को बनाए तो आप इसको इंस्टेंटी सर्फ करें आप बहुत देर पहले इनको ना बना ले, 3-4 घंटे पहले अगर आप इनको बना लेगी तो यह जो हमारे सूजी है, यह सारा दही अबसॉर्ब कर लेगी, तो आप इनको इंस्टेंट बनाएं और इंस्टेंटी सर्फ करें, बहुत ही मज़ेदार बहले बनते हैं हमारे, और कितने सॉफ्ट भी बनें एकदम इस्पंजी अंदर से बहुत ही सचांदार बहुत ही टेस्ट ही हमारे भले बन करते हैं अब क्योंकि रोजा है तो मैं टेस्ट तो नहीं कर सकती हूं लेकिन आपको दिखा ज़रूर सकती हूं अगर पसंद आई है तो प्लीज इसको लाइक जरू करिएगा फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर जरू करिएगा और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार रहे हैं तो प्लीज पिना सब्स्राइब किये मच चाहिएगा थैंक यू